So rules for binomial nomenclature सबसे पहला language किस language में हम नाम देते हैं आपको पता है जो language हम हर रोज यूज़ करते हैं जैसे आप हिंदी ले ले या इंग्लिश ले ले तो हम यह पता है कि जैसे जैसे हम उसे बोलते हैं over the time हम उस language में modification कर देते हैं कितने सारे slang word आ गया है तो क्या आप चाहते हैं कि आप जिस चीज़ को नाम दे वो हमेशा बदलता रहे ऐसा हो तो you do not want that तो हम ऐसा language यूज़ करते हैं जो अब लोग जादा नहीं यूज़ करते जैसे कि लेटीन लेटीन एक बहुत पुराना language है और अब उसे regularly use नहीं किया जाता ऐसा कोई भी language जो एक टाइम पे यूज़ किया जाता था लेकिन अब उसके usage बहुत कम तो दे minimum या नेगलेजिबल हो गया है ऐसे language को हम कहते हैं डेड लेइज़ तो जो scientific name है it is given in the डेड लेटीन उनली लेटीन अगर आपको नहीं आदो तो आप ब्रैकट में लिख सकते है कि ऐसा language जो अब यूज़ नहीं किया जाता it is not used जाने मोर डेड लेइज़ लेइज़ that is latin ओके डूसरा it should contain how many word? two word इसले बाइनोमियल it should contain two word example जब तक हम example नहीं लेंगे तब तक समझ में नहीं आएगा तो as मैंने पहले आम बोला था तो हम आम ही को ले लेते है इस मैं फेवरेट फ्रूट अलसो अभी तो season भी आ गया है so mango common name है लेकिन उसका scientific नाम है वो है mangifera indica indian origin है indica तो यह है scientific name for mango कितना word है दो word है है ना तो पहला rule फॉलो करता है it should contain two word दूसरा यहाँ पे यह बाला rule है कि लैटीन लैंग्विज होना चाहिए उसका language क्या है लैटीन है दो word है तो यह तो दो रूल हमने satisfy कर लिया this is not the only rule there are multiple rules अब यह दो name क्या specify करता है यह जो पहला word है first word implies genus generic नाम है क्या है generic name generic name represent genus अब genus क्या है यह एक taxonomical hierarchy है वो हम थोड़ी देर बाद जब हम taxonomic hierarchy पढ़ेंगे तब उसमें हम देख लेंगे फिल्हाल आप यह नाम और sunname के साब से पढ़ सकते हैं तो यह जिस category में belong करता है वो यह represent करता है ठीक है आप जिस community में belong करता है आप ऐसा कह सकते है तो this is generic name represent genus इंडिका जो है वो species epithet है मतलब कि actual नाम जो है जैसे कि मेरा नाम शिवांगी है किसी का राज राज या XYZ जो भी नाम है तो वो यह है तो this is second name second word जो है वो रिप्रेजेंट करता है species epithet it's very important मैं इसको star mark कर देती हूँ आपको पता होना चाहिए done now दूसरा रो आप देख सकते है कि पहला जो word का first letter है मैंने क्या लिखा है capital लेकिन second word का जो first letter है वो क्या है small है हमारे name और surname दोनो word को आप capital में लिखते है दोनो word के first letter को आप क्या लिखते है capital बट यहां पे इसके में अभी मैं यहां पे जो भी लिखूंगी वो generic का होगा यहां पे जो भी लिखूंगी वो species epithet का होगा यह rule है आपको याद होना चाहिए first letter of genus is capital ठीक है और यहां पे क्या है as you can see it is small small letter में लिखते हैं next जब आप इससे computer में type करता आप कोई file बना रहा होते है उस वक्त जो आप जो आप language उस करेंगे जैसे कि time-storming होता है यह से तब हम italic font यूज करते हैं क्या यूज करते हैं italic तो when typed when typed sorry it will be much en कौनसा font italic font या italicized italic font this italicized okay but this is for both of them इसके लिए भी same लेकिन जब यह hand written होता है when hand written क्योंकि आप italic font तो लिखते वक्त तो यूज नहीं कर सकते हैं तब यहां पर हम क्या करते हैं हम उसे underline करते हैं but separately it's very important जब आप हाथ से लिखेंगे तो आप क्या करेंगे इससे underline करेंगे but कैसा underline आप पूरा इसको यहां से लेकिसा जोड नहीं देंगे it will be wrong आप क्या करेंगे आप इसे separately underline करेंगे दोनों वर्ड को अलग-अलग so when handwritten it is underlined separately so यह सारे बहुत important है please remember all these rules are very important इसपे किते बार MCQO पे question भी आया है and even NCRT के जो question उसपे भी आया है कि rules, write the rules for the binomial nomenclature so it's very easy, very simple and easy to remember okay so these all are the rules for naming any particular species so यहाँ पे हमने यूसके है Mangifera Indica common name या वर्लाइकुलर नेम for in India is mango mango या आम आप उसका लो कल वर्लाइकुलर नेम जो है so these all are a rule now कई बार I will attach my name ahead of the species epithet species epithet के बाद यहाँ पे एक और चीज एड किया जाता है scientist का नाम तो यह जो Mangifera Indica है इसका नाम जो दिया था वो Carolis Lineus ने दिया थो उन्होंने क्या किया अपना नाम यहाँ पे abbreviated form में पूरा नाम नहीं abbreviated form में add किया था Lynn Topp सिर्फ Carlos Lineus तो जब scientist के नाम लिखने का भी rule होता है if scientist name is written then it should be written in the abbreviated form okay so यहाँ पे हम लिख देता है इधर साइड में आप इसके नीचे लिख लीजेगा if scientist name is written then first letter क्या है first letter of word should be capital यूकि नाम है of course word should be capital and form कैसा होना चाहिए it should be in abbreviated form abbreviated मतलब short form पूरा पूरा नाम नहीं लिखना है abbreviated form so these is the rule very important for scientist ka so I hope I am clear with this okay so now अभी हम क्या पढ़ेंगे कि कैसे जो problems arise होता है naming के वक्त क्या क्या problem arise होता है इसे की as I said there are roughly two 54 country exact number मुझे भी नहीं आद आ रहा है तो हम इतना मान के चलते है तो काफी world is very large तो हर इंसान हर जगार पर जा नहीं सकता है तो मानलो कि किसी चीज़ पे एक particular X species है उस पे इंडिया में भी research चल रहा है और ऑस्ट्रेलिया में भी research चल रहा है आप ऑस्ट्रेलियर्सus not aware कि we are also doing research तो हमने उस पे अपना नाम दे दिया मानलो हमने जो नाम दिया है वह हमने एक दिन पहले दे दिया मैंने वहिंगो का जो नाम दिया है अधिन उसी वाक्त ऑस्ट्रेलिया में एक वीक के बाद उसका नाम उन्होंने मेंजिफेरा लेटिस या कुछ S-C-X-Y-Z नाम दे दिया है तो जब दोनों बोटैनिकल कम्यूनिटी के पास गया है ICBN के पास गया है कि यह नाम हमारा यह रिसर्च है तो अब यह क्वेश्चन आता है कि कि किसका नाम हम कंसिडर करें दोनों रिसर्च किया है, दोनों का नाम सही है, दोनों ने सही सब फॉल रूल किया है But now which name should we consider अब दोनों कंट्री को तो एंगर नहीं कर सकते हैं दोनों कंट्री हैं, important countries है और they play a very important role in the global world also So here, यहाँ पर यह बात आ जाती है कि आप किसी को नाराज नहीं करना चाहते है है ना, तो इसका भी एक solution है यहाँ पर बिना किसी को बुरा, you know, without making other feel bad हमने यह कर दिया है First come first serve basis इसलिए कि हम क्लास में जाते हैं तो आगे के bench पर जो भी पहले आजा वो बैट जाता है, बाकी बिचारों को पीछे बैटना पड़ता है क्योंकि आगे की bench पहले ही occupy हो चुकी है तो जिस country ने वो name पहले दिया है हम उसको consider करते हैं ठीक है? और इस situation को बोलते हैं Synonym So this is known as Synonym जैसे कि हम मेरा नाम और मेरा pet name ठीक है? तो अब यहाँ पर हम क्या करते हैं क्योंकि मैंने कहा ला कि दुसरे country को आप नाराज नहीं करना चाहते तो जिसने पहला नाम दिया है उसको हम actually name consider करते हैं और जो दुसरा वाला नाम है उसको हम pet name की तरह का synonym यूस कर लेते हैं ठीक है? So I hope I am clear So let's study that So now synonym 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 मतलब होता है चलो, क्या होता है? जब one organism given two names जब किसी एक organism को दो नाम दे दिया जाता है So for example let's just say हम यहाप एक fungi का fungi white rust ठीक है? कौन सा fungi है? White rust जब इसका एक common नाम है अब इसको दो नाम दिया गया name one name two तो जो name one था that is name one is albugo candida scientific name है तो सारा rule follow करेंगे और दुसरा जो इसका name है वो था cystopas candidas ठीक है? तो एक नाम क्या है? albugo candida and cystopas candidas अब यह दोरों नाम किसका है? white rust का है तो अब किसे क्या नाम दिया जाया है? तो in that situation in this situation name which was given first is considered as scientific name while other considered as synonym like nickname तो albugo candida क्या हो गया? scientific name क्योंकि पहले दिया था और यह क्या हो गया? synonym so this is known as synonym जबी भी किसी एक organism को दो नाम दिया जाता है तो हम पहले वाले को scientific name बोल देते है और जो दुसरे वाले है उसे क्या कहते है? synonym अब यहाँ पे एक और case आता है मान लीजे किसी एक organism को यहाँ पे एक organism को दो नाम दिया है हम क्या करते है? किसी दो organism को एक ही नाम दे देते हैं मान लो यह दूसरा case भी आ सकता है ना कि भाई organism तो सेम है सुरी नाम तो सेम है बट organism कितना है? दो तो उसमें क्या किया जाए? तो वहाँ पे जो next time आएगा वो आजाएगा ओटो निम क्या कहेंगे? ओटो निम ओगे तो नाव वी बीज़िटिग अबाउट होमो निम सो होमो निम होमोनिम मतलब क्या होता है? असरे से सकेंड सितुवेशन वेड वन नेम इस गिवन तो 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 दिफरेंट स्पिसिस तो then homo निम मतलब same name same name to two different species homo मतलब क्या हो गया? same so two different species then name which was given given first to species is scientific name for that one while other species is renamed other species is renamed दुसरे वाले को दुसरा नाम दिया जाता है इसका एक है almond and plum prunus example है इसका prunus dulcis prunus dulcis जो है वो scientific नाम almond और plum दोनों को दिया गया था लेकिन पहले किसको दिया गया था? almond को तो अब यह वाला जो नाम है almond के लिए तो यही रखा गया prunus dulcis युकि इसको पहले दिया गया था लेकिन यह जो plum है इट वाज रिनेम्ड एट प्रुनस डोमेस्टिकस क्या नाम रखा गया इसका? प्रुनस डोमेस्टिकस ठीक है? तो इस इस दे सिचुएशन हाँ होमोनिम कि जब कोई भी एक नाम किसी दो स्पेसिज को दिया जाता है तब हम उसे क्या कहते हैं? तो जो पहला नाम दिया गया है इसे पहले दे दिया गया था तो उसके लिए वो नाम कासिरर किया जाता है लेकिन दूसरे वालों के लिए दूसरा अलग नाम दिया जाता है Renaming and that is known as कई बाल क्या होता है कि एक organism का generic name और species epithet दोनों ही क्या हो जाता है same and तब उसे बोलते हैं tautonym, tautomerization जिस आप chemistry में पढ़ते हैं that is known as tautonym okay so where species and generic name both are the same third situation is tautonym so tautonym this is second situation third situation scientific name of organism इसका generic name और species epithet दोनों क्या है same word से बना होता है जैसे कि example हम लेते है गोरिल्ला या we'll take कोब्रा कोब्रा जो है यह common नाम है इसका scientific नाम है उसमें दो वर्ड है लेकिन दोनों वर्ड क्या है same है it is नाजा नाजा देखा तो जैनेटिक नेम और species epithet क्या है same है एक और है example गजेला गजेला ब्लैक बक तो ब्लैक बक गजेला गजेला ठीक है so these all are example और कई सारे है जैसे rat का ratus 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 bufo bufo bubo bubo ऐसे आप crow का जैसे है toad का जो है वैसा there are different uh name for toad also like bubo bubo okay sorry aap it will be in the small ratus ratus bubo bubo there are different toto names एक और situation है autonym now next situation is autonym जहाँ पे एक organism को तीन वर्ड दिया है क्या दिया है तीन वर्ड so let's see the autonym so let's see the species appetite and subspecies अगड़ा it is called autonym in the autonym here it will be naaja naaja and this will be bufo bufo because bubo bubo जो यह नाम है यह owl का है autonym वाला जो situation है वहाँ पे fourth autonym जिसे की human का जो नाम है वो homo sapien है यहाँ पे generic नेम और species नेम क्या है बिलकुल अलग है लेकिन human का जो नाम है वो homo sapien sapien है यहाँ पे जो third word जो आ रहा है उसे हम variety कहते हैं तो जब कभी भी किसी भी organism का species नाम और third word जिसे subspecies कहते है या variety कहते हैं same होता है तब उसे क्या कहते है autonym so when organism has same species name same species species and subspecies name same name or word for subspecies species and subspecies or variety ठीक है इसका एक्जाम्पल human इसका scientific नाम है homo sapien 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 ये क्या हो गया species name ये क्या हो गया subspecies ठीक है तुसरा एक्जाम्पल है gorilla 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 ठीक है अटीक है तीक है हुआ इसाथासिट शुपेशन विज़एशन विद ग्साम्पल थैक्षास प्यूख प्यूप़्यूँ ताईकर द्वूबड रिचास्टुछ ये भूश्प्यूड़ डिचास्टुडबड जराओ